Hello everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। बात करेंगे Allahabad University non teaching MTS re exam and MTS specialised post exam के विषय में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिलेबस के विषय में आपको जानकारी दे दी गई है कि आपके जो सिलेबस में हिंदी आएगी, इंग्लिश आएगा और जीए आएगा, यानी General awareness आएगा और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन आएगा। जैसा कि पिछला सिलेबस रहा है उसी के अकॉर्डिंग आपको चीज़ें बताई गई हैं। मैंने आपको ये भी कहा था सिलेबस आपको पता है, आप अपने अकॉर्डिंग कहीं से भी जो भी आपके पास नोट्स हो उससे आप पढ़ सकते हैं। अब समय नहीं है, आपको पंद्रह को एग्ज़ाम देना है, रिवीजन और प्रैक्टिस ही इंपॉर्टेंट होगी आप सभी के लिए। और मैंने कहा था जो इम्पोर्टेंट हो सकेगा ज़्यादा से ज़्यादा मैं फिर से देने की कोशिश करूँगी ताकि आपका रिवीजन और प्रैक्टिस जो है बेहतर ढंग से हो पाए। आपको भी पता होगा कि रिवीजन के लिए सबसे सही तरीका होता है वन लाइनर फॉर्म में हम चीज़ों को पढ़ लें, ताकि एक दो बार हम रिवीजन में रहेंगे तो जब हमारे सामने ऑप्शन आएगा तो आप अच्छे से कर लेंगे। इससे पहले जितनी भी क्लासेस आज से मतलब लगभग छः सात महीने पहले, जो कि उनतीस जून को एग्ज़ाम था, सारी चीज़ें कराई गई थी। प्लेलिस्ट है, चाहे तो आप वहाँ से पढ़ लीजिएगा। बाकी नई चीज़ें मैं जितना हो सकेगा दूंगी। अभी की वीडियो में हम देखने वाले हैं General awareness के मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन। ध्यान रखिएगा ये रिपीटेड है, मतलब विभिन्न परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनकी जो संभावना है उसी को इसमें इंक्लूड किया गया है। आपके General awareness में economics, history, polity, geography, social science, science और भी सब्जेक्ट आएंगे, कंप्यूटर भी आएगा, एनवायरनमेंट भी आएगा। तो सबको एक साथ कराना तो पॉसिबल नहीं है। अभी हम जो कराएंगे आपको ज्योग्राफी के most important one liner factual जो क्वेश्चन है उसे कराएंगे according to previous year question. मतलब प्रीवियस ईयर में जैसे क्वेश्चन यूनिवर्सिटी के एक बेसिस पे रखे जाते हैं उसी को ध्यान में रखते हुए ही चीज़ें आपको कराई जा रही हैं। और आपको बताया गया था कि आपको PYQ जो है नहीं मिलेगा क्योंकि आपको बुकलेट वापस नहीं मिलती थी, इस ये रीज़न है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं ज्योग्राफी की important question one liner form में। वीडियो थोड़ी सी बड़ी नहीं होगी, कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी हम रिवीजन करते चले। इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि ज्योग्राफी से रिलेटेड है, ज़्यादातर इंडियन ज्योग्राफी से ही आएगा आपको, तो इसलिए मैंने उसी के पोर्शन को ज़्यादा रखा है। आप भी इसको चाहे तो स्पीड को थोड़ा बढ़ा के अच्छे से एक दो बार पढ़ लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। दूसरी बात है, इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी। आइए शुरू करते हैं और देखते हैं। हम जब वीडियो से पढ़ते हैं तो हमें एक ख़ास फ़ायदा होता है कि हम अपना कुछ काम भी कर रहे हैं तो हमने इसको स्पीड इंक्रीज़ करके रखा और आपने पढ़ाई कर ली। आइए एक एक करके देखते चलिएगा। भारत की उत्तर से दक्षिण तक कितनी लंबाई है, डायरेक्ट प्रश्न इस तरीके से बनते हैं कि जो भारत है हमारा, पहली बात तो ये है कैसा, आकार कैसा है, तो ये चतुष्कोणीय है, कुछ लगभग इस तरीके से आप मान सकते हैं, इस तरीके से है। ठीक है, तो भारत की उत्तर से दक्षिण तक जो लंबाई है कितनी है, तो उत्तर से दक्षिण आपको इतना पता होगा कि कोई भी मैप हो, उत्तर हमेशा ऊपर की तरफ होता है, दक्षिण आपका नीचे होता है।
और इस साइड आपका पूर्व होता है और इधर आपका पश्चिम होता है। तो वही बताया गया है कि जो भारत का आप मैप देखते हैं ना, तो हम मैप से ही समझेंगे। तो एक तरीके से मान लीजिए इंडिया का अगर मैप इस तरीके से है तो उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी होगी, मतलब ऊपर से नीचे तक की लंबाई या नीचे से ऊपर ये पूरी लंबाई कितनी है, तो आपकी होती है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। याद करने का बेस्ट तरीका क्या है, इसको आप चाहें तो ऐसे याद कर लीजिएगा। देखिए ये लिखा क्या है, वन टू थ्री, ठीक है, और यहाँ पे बाद में फोर, इसको ऐसे याद कर लीजिए या तीन हज़ार दो सौ चौदह ऐसे भी आप याद कर सकते हैं। उसी प्रकार से पूर्व से पश्चिम तक कितनी लंबाई है, तो पूर्व से पश्चिम तक की ऐसे हम बात कर रहे हैं, ठीक है। ये आपको भी बताया ना मैंने, पूर्व से पश्चिम की बात हो रही है, मतलब पूर्व दिशा से पश्चिम तक। तो सेकंड हमारा क्या है कि भारत से, भारत की जो है पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है इस तरीके से, तो हमारी कितनी है दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। इसको भी याद करने का एक ट्रिक है, देखिए लिखा क्या है, दो है और ये देखिए क्या है, थ्री थ्री है, थ्री इंटू थ्री करेंगे तो क्या आता है, नाइन आता है। कितने टाइम्स आपने किया, टू टाइम्स, तो इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, दो नौ तीन तीन, या ऐसे याद कर लीजिए दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर, ठीक है। ये सभी जो चीज़ें मैं बता रही हूँ आपको, आपको हर बुक में मिलती है चीज़ें, बस यहाँ पर मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें ही रखी हूँ ताकि आपको जल्दी से याद हो जाए और रिवीजन करने में आसानी हो, ठीक है। आगे देखते चलेंगे, भारत की स्थल की सीमा की लंबाई कितनी है, मतलब जो भारत के आप देखते होंगे पूरा मैप जो है, वो पूछा गया है कि जो स्थलीय सीमा है उसकी लंबाई कितनी है। पूरी ये जो स्थलीय सीमा से केवल टच करे और समुद्री सीमा से न करे। आपको पता होगा कि जब हम भारत के मैप को इस तरीके से देखते हैं तो इधर आपका क्या होता है, अरब सागर है, ठीक है, नीचे क्या है आपका जो है हिंद महासागर है, और इधर क्या है बेस्ट ऑफ बंगाल है, मतलब बंगाल की खाड़ी है, ठीक है। ये तीनों डायरेक्शन आपके होते हैं, तीनों इधर जितने भी चीज़ें लगेंगी, मतलब जितने भी राज्य होंगे सभी जलीय सीमा को साझा करेंगे। लेकिन अगर इसके ऊपर अगर छोड़ दिया जाए ऊपर वाले पोर्शन को, तो वो जलीय सीमा साझा नहीं करते। वही पूछा जा रहा है कि जो भारत की केवल स्थलीय सीमा है वो अगर उसकी बात करें कि कितनी है, सिर्फ स्थल की सीमा, जलीय सीमा न साझा करें, ठीक है। देखिए इतना अभी वक्त नहीं है आपके एग्जाम में कि हर एक चीज़ एक्सप्लेन की जाए, इसलिए मैं कोशिश करूँगी कि वन लाइनर मैं पढ़ आपको बताती जाऊँ और आप याद करते जाएंगे, ठीक है। अगर वक्त होता तो आपको अच्छे से समझाते हुए चीज़ों को बताया जाता। तो देखते चलेंगे कि भारत की जो स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। भारत की तट रेखा की लंबाई कितनी है, कितनी है तो छः सौ या इकसठ सौ किलोमीटर, ठीक है। द्वीपों सहित भारत की तट रेखा की लंबाई कितनी है, द्वीप के साथ कितनी है, तो वो है आपकी सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट फाइव किलोमीटर है, ठीक है। देखिए यहाँ पे द्वीप है, आप जैसे ये भारत है, ठीक है, यहाँ पर आपको पता होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, और इधर क्या है लक्षद्वीप है। ये जो द्वीप है उसको लेते हुए पूरा, ये भी तो भारत का ही पार्ट है, तो सबको लेते हुए अगर तट तट रेखा की लंबाई पूछी जाए तो कितनी आती है, उसके साथ द्वीपों के साथ बात करेंगे तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट फाइव किलोमीटर होती है, जबकि केवल भारत की तटरेखा की लंबाई बात करेंगे तो छः हज़ार या एक सौ या तो आप बोल सकते हैं इकसठ सौ किलोमीटर है। नेक्स्ट देखेंगे, अगला है भारत का धुर दक्षिणी भाग भूमध्य रेखा से कितनी दूर पर है? तो जो है eight thou eight hundred seventy six kilometre है। नेक्स्ट है भारत में कितने राज्य समुद्र तट रेखा में हैं? कुल मिला के ये पूछा गया है ऐसे कितने राज्य हैं जो कि समुद्र तट रेखा में, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ना एग्जाम्पल के तौर पे, इधर आपका गुजरात वाला पार्ट है, इसको छोड़ दीजिए और ये ऐसे लेते हुए देखेंगे। तो अभी मैंने आपको बताया कि इधर बंगाल है, नीचे हमारा हिंद महासागर है और यहाँ पर हमारा क्या है, अरब सागर है। तो इसके तटीय सीमा से जितने भी राज्य लगे हुए हैं जो कि ये जो है समुद्री सीमा को साझा करते हैं, कुल कितने हैं वही पूछा गया है, तो वो हमारे नौ होते हैं। आप जब भी जियोग्राफी पढ़िए, मैप हमेशा सामने रखिए तो चीज़ें आपको और भी क्लियर होती जाती हैं। जिनको मैप की जानकारी होगी उसको चीज़ें अच्छे से क्लियर हो रही होंगी। आगे देखेंगे, भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? अभी हमने आपको बताया ना कि तटरेखा जो इस तरीके से है, यहाँ पर तटीय सीमा ही ये आपका अरब सागर है, नीचे हिंद महासागर है और इधर हमारा क्या है, बंगाल की खाड़ी है। तो जो अरब सागर है उसमें वही पूछा जा रहा है सबसे ऐसा कौन सा राज्य है जिसका जो है तटरेखा सबसे लंबा है, तो वो है गुजरात। नेक्स्ट हमारा है भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे छोटी है? अभी पूछा गया सबसे बड़ी और ये है सबसे छोटी, तो सबसे छोटी गोवा की है। आपने देखा होगा इस तरीके से, अगर मैप आपको पता होगा तो यहीं पर आपका गोवा है छोटा सा। तो सबसे कम तटरेखा किसकी है, किस राज्य की है, तो गोवा की है। एक बार और ध्यान दीजिएगा कि जो आपका एग्ज़ाम है वो MTS का है और उसमें लिखा है साफ साफ कि टेंथ स्टैंडर्ड का रहेगा, इसका स्तर जो है दसवीं की क्लास के हिसाब से रहेगा। तो ऐसी सभी जानकारी आपको होनी चाहिए जो टेंथ स्टैंडर्ड के कैंडिडेट को होनी चाहिए, ठीक है। इसीलिए सारे फैक्चुअल प्रश्न आपको मैं करा रही हूँ ताकि क्वेश्चन आए तो यहाँ से भी आपको देखने को मिले। आगे देखेंगे कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है, तो वो है कर्क रेखा, ठीक है। आपने अगर ये ग्लोब इसको देख लीजिए, जैसे ग्लोब बना होता है, बीच में क्या होता है हमारा भूमध्य रेखा होती है, ठीक है, भूमध्य रेखा होती है। इसके ऊपर जो होता है ये होती है कर्क रेखा, ठीक है। और भूमध्य ये नीचे क्या होता है, ये होती है मकर रेखा। और ये जो कर्क रेखा है ये भारत को दो भागों में बांटती है, बराबर दो भागों में। तो हमारा भारत जो है इसी इसी पोर्शन में आपका पड़ता है, ठीक है, ये ऊपर। इसीलिए कर्क रेखा जो है ऐसी अक्षांश रेखा है जो कि भारत के दो मध्य से होकर गुजरती है या उसको जो है दो भागों में बांटती है, ऐसा भी प्रश्न आता है। कर्क रेखा भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है, कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो आपका क्या है आठ राज्य। कभी-कभी राज्य के नाम भी पूछ लेता है, तो आप लोगों ने एक ट्रिक पढ़ी होगी ज़रूर कि मित्र पर गमछा झाड़ करके एक ट्रिक होती है जिससे आप जान जाते हैं आठों राज्यों के नाम, ठीक है। तो वहाँ पर आप पढ़ते ही होंगे कि जैसे छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, उत्तर प्रदेश है, इस तरीके से।
सारी चीज़ें रहती है। त्रिपुरा है है ना। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिण नोक क्या है? तो केप कोमोरिन है, मतलब दक्षिणतम इसको पूछा जा रहा है, जो सबसे दक्षिण में होगा वो कौन सा है? तो केप कोमोरिन है। और भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन है? तो इंदिरा पॉइंट है। इंदिरा पॉइंट कहाँ है? ये जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है यहीं पर है। लेकिन इंदिरा पॉइंट जो है इसलिए इसको चूँकि अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है पूरा अंडमान, ये भी तो भारत का भाग है, इस वजह से भारत की भूमि में इसको भी लिया जाएगा। और भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो देखिए इंदिरा पॉइंट अभी जो मैंने आपको बताया। अगला है भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग कौन सा है? हमसे ने अगर सबसे नीचे वाला पूछे तो इंदिरा पॉइंट होगा, और सबसे उत्तरतम मतलब सबसे ऊपरी पूछा जाए तो इंदिरा कॉल होगा। इसको याद करने का एक और ट्रिक समझ सकते हैं। देखिए अपने हिसाब से सब लोग याद करते हैं, मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। देखिए क पहले आता है, प बाद में आता है। अगर हम अक्षरों की बात करें, का खा ग घ जब पढ़ते हैं तो कॉल पहले आ रहा है तो समझ जाइए ऊपर होगा, मतलब सबसे उत्तरतम बिंदु इंदिरा काल, सबसे दक्षिणतम इंदिरा पॉइंट। यही दो ही चीज़ आता है और एक क्वेश्चन पूछेगा तो विकल्प में दोनों रहता है। तो ध्यान रखना है कि इंदिरा पॉइंट सबसे दक्षिणतम है, जबकि इंदिरा कॉल जो है सबसे उत्तरतम है। नेक्स्ट देखेंगे, मतलब सबसे ऊपरी भाग है। भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ पर स्थित है? अभी हमने आपको बता ही दिया कि ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। नेक्स्ट है, भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? तो पंबन द्वीप जो है चैनल या पंबन चैनल अलग करता है। नेक्स्ट है, आदम का पुल किन देशों के मध्य स्थित है? तो भारत और श्रीलंका के मध्य जो है आदम का पुल स्थित है। मतलब इस तरीके से भारत है और यहीं पे श्रीलंका है ना, ये आंसू के आकार का ऐसे लटका हुआ, तो इसी के बीच में है ये। क्या है इसके बीच में? तो आदम का पुल। नेक्स्ट है, डंकन पास किसके बीच में है? आपको बताना है कि जो डंकन पास है किसके बीच में है? तो दक्षिणी अंडमान और छोटा अंडमान के बीच में है। दीव एक द्वीप है, वो कहाँ पर है? तो यह है गुजरात के तट पर। नेक्स्ट है, श्रीलंका को भारत से कौन अलग करता है? तो मन्नार की खाड़ी। नेक्स्ट है, भारत का कौन सा भूभाग प्राचीनतम है? तो प्रायद्वीपीय पठार जो है सबसे प्राचीनतम है। भारत का क्या कहें हम, अगर अरावली जो पर्वत श्रेणी है वो सबसे प्राचीनतम है, पर्वतों में है, पूरे विश्व की बात करते हैं तो आपका जो यहाँ पे प्रायद्वीपीय पठार है वो तो सबसे पुराना होगा ही। प्रायद्वीपीय पठार को देखना चाहें तो आप देख लीजिए, ये जैसे हमारा मैप इंडियन का मैप होता है, ठीक है, इधर को क्या पूरब बोलते हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं पूर्वी घाट, इस साइड को हम क्या कहते हैं पश्चिमी घाट। इसके ऊपर ये सब जो ये पूरे भाग होते हैं, ये बुंदेलखंड वाला भाग और ये सब, यही पूरा हमारा जो नीचे होता है, इसी को हम प्रायद्वीपीय पठार कहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, भारत का पूर्वी समुद्र तट किन नाम से जाना जाता है? देखिएगा, अभी हमने बताया इस तरीके से आपको कि पूर्वी तट कौन सा है और पश्चिमी तट क्या है। तो वही पूछा जा रहा है कि जो भारत का पूर्वी तट है, यानी इधर वाला हिस्सा, ये किस नाम से जानते हैं? तो इसको हम कोरोमंडल तट के नाम से भी जानते हैं। और भारत के पश्चिमी समुद्री तट का उत्तरी भाग किस नाम से जाना जाता है? देखिए, भारत का जो पूर्वी समुद्री तट है ये कोरोमंडल तट है, जबकि भारत के पश्चिमी समुद्री तट का उत्तरीय भाग किस नाम से जानते हैं? तो कोंकण तट। देखिए, पश्चिमी घाट ये होता है, यानी पश्चिमी भाग ये हुआ, इसके ऊपर की बात हो रही है, उत्तरतम जो ऊपर होगा उसको किस नाम से जानते हैं? तो उसको हम कहते हैं कोंकण तट। नेक्स्ट है, भारत के पश्चिमी समुद्र तट का दक्षिणी भाग किस नाम से जानते हैं? तो मालाबार तट। तो ये तीनों चीज़ याद रख लीजिएगा एक मैप के द्वारा। जो इधर है इसको हम कहेंगे कोरोमंडल तट, ठीक, और जो यहाँ से यहाँ तक है नीचे इसको हम क्या कहते हैं? मालाबार तट, और इसके ऊपर जो होता है इसे हम कहते हैं कोंकण, ठीक है, कोंकण तट। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये सब रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको ध्यान से पढ़ते चलेंगे। अगला पॉइंट देखेंगे, जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? तो श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। नाथुला और जो है जय लेपला दर्रा किस राज्य के बीच में स्थित है? तो सिक्किम। और तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? तो वो म्यांमार से। और पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? तो अरावली। और पाल घाट दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो तमिलनाडु और केरल। खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? तो पाकिस्तान में। खैबर दर्रा किन दो देशों को जोड़ता है? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान को जोड़ता है। नेक्स्ट है सिपकिला और बारा बारा लाचला दर्रा और जो है ये जो सभी दर्रे हैं कहाँ पर स्थित हैं? तो हिमाचल प्रदेश में है। डायरेक्ट आपको प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे दे दिया गया कि बुर्जिला जो दर्रा है वो कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में, तो पता होना चाहिए जम्मू कश्मीर में है। नाथुला दर्रा किन दो देशों को जोड़ता है? तो भारत और चीन को। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये सब क्वेश्चन। नेक्स्ट है सिपकिला दर्रा किन नदी घाटी में पड़ता है? तो ये है सतलज नदी में पड़ता है। और जवाहर सुरंग का नाम किस दर्रे को दिया गया है? तो बनिहाल दर्रे को जो है जवाहर सुरंग के नाम से भी जानते हैं। नासिक और मुंबई को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो वो है थाल घाट। और थाल घाट, पाल घाट और भोर घाट दर्रे किस पर्वत माला में स्थित हैं? ये सब ही जो है पश्चिमी घाट में स्थित है। अभी आपको हमने पूर्वी घाट बताया और पश्चिमी घाट बताया। मैंने आपको जैसा कि बताया कि आपके एग्जाम में इतना टाइम नहीं है कि आपको एक एक चीज़ एक्सप्लेन की जाए, तो इस वजह से भी आपको शॉर्ट में चीज़ें बताई जा रही हैं, आपको इसी तरीके से याद कर लेनी है। बाकी अगर आपके पास टाइम होगा तो कभी फिर से आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। आगे देखेंगे, भारत के सबसे ऊंचे पर्वत शिखर का नाम बताना है आपको। तो भारत का सबसे ऊँचा पर्वत शिखर है कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में पड़ता है। हिमालय की उत्पत्ति किस भू सन्नति से हुई है? तो टेथिस सागर से हुई है या टेथिस के नाम से भी जान सकते हैं। ये ज लिखा है, स भी आता है, इसे टेथिज या टेथिस लिखा रहा है, दोनों सही रहेगा। नेक्स्ट है, हिमालय का पाद प्रदेश किस नाम से जाना जाता है? तो शिवालिक के नाम से। हिमालय में हिम रेखा कहाँ मिलती है, मतलब कितने मीटर पर मिलेगी? तो पैंतालीस सौ से जो है छः हज़ार मीटर पश्चिम में मिलती है। हिमालय श्रेणी में मिलने वाली संकीर्ण और अनुदैर्ध्य घाटियों को किस नाम से जानते हैं? तो उसे हम दून कहते हैं। नेक्स्ट है, नंदा देवी चोटी हिमालय के किस भाग में स्थित है? तो जो नंदा देवी चोटी है वो कुमायूं हिमालय में स्थित है। उत्तरांचल के सबसे ऊँचे पर्वत शिखर का नाम क्या है? तो वो है नंदा देवी। शिवालिक श्रेणी का निर्माण कब हुआ था? तो सेनोजोइक काल में हुआ था। भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो वो है अरावली। भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वतमाला कौन सी है? तो वो है अरावली। और अरावली पर्वत के सर्वोच्च शिखर का नाम क्या है? तो वो है गुरु शिखर। अभी मैंने आपको अरावली के बारे में बताया कि ये सबसे प्राचीनतम पर्वतमाला है। पश्चिमी घाट क्या है? तो पश्चिमी जो घाट है वो एक भ्रंश कगार है। और किस पर्वतमाला को जो है सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? तो उसे पश्चिमी घाट को, पश्चिमी घाट को किस नाम से जानते हैं? तो सह्याद्री के नाम से जानते हैं। पश्चिमी घाट की सबसे ऊँची चोटी का नाम क्या है? तो अन्नामुदी है या अन्नामुड़ी लिखा रहेगा, दोनों सही होगा। पूर्वी घाट के सर्वोच्च शिखर का नाम बताएँ तो महेंद्रगिरी है। अभी आपने देखा कि मैंने मैप के द्वारा एक चीज़ बस आपको बताई कि पूर्वी घाट क्या है, पश्चिमी घाट क्या होता है और जो है आपके प्रायद्वीपीय पठार क्या है, उससे रिलेटेड जब आप कहीं पर भी आप कुछ देखेंगे तो आपको इतना समझ में आ जाएगा कि किस चीज़ की बात की जा रही है। देखिएगा आगे, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल कौन सा है? तो वो है हमारा नीलगिरी पहाड़ी। मतलब इस तरीके से हमने आपको बताया ना कि इधर आपका पूर्वी घाट है, इधर पश्चिमी घाट है। सम्मिलन मतलब ये जहाँ मिलेंगे यहाँ पर, इस ये कहाँ पर मिलते हैं? तो नीलगिरी पहाड़ी पे मिलते हैं। अगला देखेंगे पॉइंट, देखिए जो जियोग्राफी में जैसे झीलों से प्रश्न, पर्वतों से, दर्रों से प्रश्न, जनसंख्या से प्रश्न यहाँ से अक्सर बनते हैं और इंडियन ज्योग्राफी से खास तौर से, इसीलिए केवल उसी पोर्शन को मैं रिवीजन करा रही हूँ ताकि आप इसको एक बार एक नज़र से देख लेंगे। नेक्स्ट देखेंगे, वुलर झील किस राज्य में स्थित है? तो जम्मू कश्मीर में। भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? मतलब भारत में ऐसी कौन सी झील है वो जो सबसे बड़े मीठे पानी की झील के है, वो है वुलर झील। उकाई झील किस राज्य में है? तो गुजरात में है। उकाई झील किस प्रकार की झील है? तो ये मानव निर्मित झील है। उकाई झील किस नदी पर है? तो ताप्ती नदी पर बना हुआ है। गोविंद सागर झील किस राज्य में स्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में है। नागार्जुन सागर किस राज्य में पर स्थित है? तो कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश पर स्थित है। और निजाम सागर किस नदी पर स्थित है? तो मंजरा नदी पर है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। तुंगभद्रा झील जो है किस नदी पर स्थित है? तो ये है आपकी तुंगभद्रा नदी पर, जो कि कर्नाटक में पड़ता है।
अगला देखेंगे, नागार्जुन सागर, निजाम सागर और तुंगभद्रा झील किस प्रकार की झीलें हैं? तो ये सभी हमारी मानव निर्मित झीलें हैं। देगा कि निम्नलिखित में से कौन सी झील जो है मानव निर्मित है, तो याद होना चाहिए नागार्जुन, निजाम सागर और तुंगभद्रा। नेक्स्ट है, गोविंद बल्लभ पंत सागर झील किस राज्य में स्थित है? तो छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश। गोविंद बल्लभ पंत सागर झील किस नदी पर है? तो वो रिहंद नदी पर है। और ये है कहाँ पर गोविंद बल्लभ सागर झील? रिहंद नदी पर, तो सोनभद्र में है। नेक्स्ट देखेंगे, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर किस राज्य में स्थित है? तो राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट है, गांधी सागर किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है। लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? तो वो है आपके मणिपुर में है। ठीक है, तो यहाँ झीलों से भी प्रश्न डायरेक्ट बनते हैं, इसको भी याद कर लीजिएगा। आगे देखेंगे, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये है शरावती नदी पर। जोग जलप्रपात किस नदी किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में स्थित है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो जोग जलप्रपात है। और जल जोग जलप्रपात का नया नाम क्या है? तो उसको महात्मा गांधी जलप्रपात के नाम से भी जानते हैं। जिस तरीके से आपको मैं ज्योग्राफी का करा रही हूँ, अभी आपके पास टाइम है तो आपको हिस्ट्री का अलग से, साइंस अलग से, जो भी इम्पोर्टेंट होगा मैं एक बार रिवीजन और दे दूँगी, उसको कर लीजिएगा। अगला देखेंगे यहाँ पर, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? तो टिहरी बांध है। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा? हीराकुंड है। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? तो कृष्णा नदी आंध्र प्रदेश में है ये। हीराकुंड बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो ये महानदी पर बनाया गया है जो कि उड़ीसा में है। टिहरी बांध किस पर स्थित है? तो भागीरथी पर स्थित है जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। लक्ष्मीबाई सागर बांध किस नदी पर है? तो बेतवा नदी पर है, ये भी उत्तर प्रदेश की नदी है। रंजीत सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो रावी नदी पर स्थित है और जो कि पंजाब में पड़ती है। छोम बांध किस नदी पर है? तो कृष्णा नदी पर बनी है जो कि महाराष्ट्र में है। मेट्टूर बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो मेट्टूर बांध जो है कावेरी नदी पर बना है, तमिलनाडु में है ये। अलमाटी बांध किस नदी पर है? तो कृष्णा नदी पर बना है जो कि कर्नाटक की है। गांधी सागर बांध किस नदी पर है? तो चंबल नदी पर है जो कि राजस्थान में पड़ता है। जवाहर सागर व राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर है? तो चंबल नदी पर है जो कि राजस्थान में पड़ता है। ठीक है, आगे देखेंगे, पुलिकट झील किस राज्य में स्थित है? झीलों से संबंधित प्रश्न डायरेक्ट पूछे जाते हैं, तो बताना है आपको कि पुलिकट झील जो है किस राज्य में स्थित है? तो आंध्र प्रदेश में। पुलिकट झील किस प्रकार की झील है? तो ये लैंगून झील है। देगा निम्नलिखित में से कौन सी झील लैंगून झील का उदाहरण है? तो पता होना चाहिए वो है पुलिकट झील। नेक्स्ट है, श्रीहरिकोटा द्वीप झील जो है किस झील पर स्थित है? श्रीहरिकोटा द्वीप। तो ये है पुलिकट झील पर स्थित है। हैदराबाद और सिकंदराबाद के मध्य कौन सी झील स्थित है? हुसैन सागर झील। हुसैन सागर झील जो है किन दो जो है राज्यों के मध्य में है? तो हैदराबाद और सिकंदराबाद। नेक्स्ट है वेम्बनाड झील किस राज्य में है? तो केरल में है। वेम्बनाड झील में कौन सा द्वीप स्थित है? तो वो है वेलिंगटन द्वीप। नेक्स्ट है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग N H forty seven A किस द्वीप पर स्थित है? तो उस द्वीप का नाम है वेलिंगटन। नेक्स्ट है आ, आ, जो है अलमुदी झील या अडुमुडी झील केरल के किस में जो है किस प्रकार की झील है? तो ये लैंगून झील का उदाहरण है। लोनार झील किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में है। लोनार झील किस प्रकार की झील है? तो ये क्रेटर झील है। नेक्स्ट है उल्का पिंड गिरने से बनी झील कौन सी है? तो वो है लोनार झील। लोनार झील का निर्माण कैसे हुआ? उल्का पिंड के गिरने से हुआ है। अब देखेंगे महत्वपूर्ण मिट्टियों से संबंधित, जैसे जो मिट्टी पाई जाती है अलग अलग क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे गंगा के मैदान की पुरानी कछारी मिट्टी को क्या कहेंगे? तो बांगर। मतलब कुल मिला के ऐसे पूछा जाता है, बांगर किस प्रकार की मिट्टी है? पुरानी कछारी मिट्टी है, नई मिट्टी है, इस तरीके से प्रश्न बनते हैं। नेक्स्ट है, किस प्रकार की मिट्टी के लिए न्यूनतम उर्वरक की आवश्यकता होती है? तो वो है लाल मिट्टी। कौन सी मिट्टी प्रायद्वीपीय भारत में अधिकतम क्षेत्र पर विस्तृत है? तो वो है काली मिट्टी। कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी है? तो काली मिट्टी होती है। लावा के प्रवाह से किस मिट्टी का निर्माण हुआ है? तो वो है हमारी काली मिट्टी। अगला है, काली मिट्टी किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी है? तो वो है कपास। अगला दिया हुआ है, किस मिट्टी में कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है? तो काली मिट्टी में जो है ज़्यादा सिंचाई की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है, भील जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो भील जनजाति जो है महाराष्ट्र में पाई जाती है। भारत की सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? तो गोंड है। गारो जनजाति कहाँ की है? तो मेघालय की है। बोडो निवासी कहाँ के हैं? तो गारो पहाड़ी के हैं। गारो खासी जयंती आप पढ़े होंगे, ये पूर्वोत्तर राज्य जो है वहीं पर है, सेवन सिस्टर्स पे। ने, नेक्स्ट देखेंगे, गद्दी लोक निवासी कहाँ के हैं? तो हिमालय, हिमाचल प्रदेश के हैं। नेक्स्ट है, शोमपेन जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो निकोबार द्वीप समूह में। केंद्र शासित प्रदेशों में से जो है ओंजो जनजाति के लोग किसमें रहते हैं? तो ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में रहते हैं। पूछा जाए वर्तमान समय में कितने स्टेट और कितने यूनियन टेरिटरी है, यानी कितने केंद्र शासित प्रदेश और कुल राज्य कितने हैं, तो 28 राज्य हैं और 8 जो हमारे हैं टोटल वर्तमान समय में केंद्र शासित प्रदेश हैं। याद रखिएगा, सबकी राजधानी ये सब तो कॉमन है, आपको याद होना चाहिए। आगे देखेंगे, गारो खासी जयंतिया जनजाति किस राज्य में है? तो मेघालय में। अभी मैंने इसके बारे में आपको ऊपर चर्चा की है, जो कि यहाँ लिखा है। भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह कौन सा है? तो वो है गोंड। नेक्स्ट है, भारत में लाल मिट्टी का सर्वाधिक विस्तार कहाँ पर पाया जाता है? तो भारत में जो है लाल मिट्टी सर्वाधिक जो है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में पाई जाती है। लेटेराइट मिट्टी महत्वपूर्ण रूप से कहाँ पाई जाती है? तो मालाबार तटीय क्षेत्र में पाई जाती है। भारत में कौन मृदा समूह लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुउर्वरक हो जाता है? तो वो है लेटेराइट। धान की खेती के लिए अति उपजाऊ भूमि कौन सी होती है? तो वो है दोमट। नेक्स्ट है, मृदा अपरदन रोका जा सकता है। जो मृदा अपरदन होता है उसको कैसे रोक सकते हैं? तो वन रोपण के द्वारा। महाराष्ट्र में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली उपलब्ध मृदा कौन सी है? तो काली मिट्टी है, जो कि महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट है, मखरैला या जिसको कहते हैं लेटेराइट मिट्टी किसका परिणाम होता है? तो ये निथरन या लीचिंग, लीचिंग के द्वारा ही हमारी जो है लेटेराइट मिट्टी का निर्माण होता है। अगला है, अपरदन के प्रकारों में से किसके कारण चंबल में जो है खड्ड बने हुए हैं? तो वो है अवनालिका। नेक्स्ट है, किस प्रकार की मिट्टी में कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है? तो काली मिट्टी में होती है। नेक्स्ट है, भारत के बीमारू राज्यों में जो है सबसे घना जो है आबादी वाला कौन सा है? तो कौन सा है? बीमारू राज्य का दर्जा किसे दिया है? तो बिहार। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा दिया हुआ है मेगालोपोलिस सामान्यतः किसकी जनसंख्या वाले नगर होते हैं? तो 50 लाख से अधिक जहाँ की जनसंख्या होगी उन्हीं को कहते हैं मेगालोपोलिस। नेक्स्ट है, जनसंख्या के आकार की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो वो है सिक्किम। भारत का सर्वाधिक नगरीकरण वाला राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र है। भारत के किस राज्य में ईसाई जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है? सबसे सर्वाधिक प्रतिशतता में ईसाई कहाँ पर हैं? तो वो है मिजोरम में। नेक्स्ट देखिएगा, भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है, परंतु इसकी संपूर्ण मानव जाति संपूर्ण मानव प्रजाति का सत्रह परसेंट जनसंख्या जो है यहाँ पर निवास करती है। देखिए, कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि भारत का जो क्षेत्रफल है, जो पूरे विश्व का यानी पूरे संसार का क्षेत्रफल है, उसका केवल दो दशमलव चार है। लेकिन यहाँ पर पूछा जाए कि संपूर्ण मानव प्रजाति कितने पर निवास करती है, कितनी जनसंख्या यहाँ निवास करती है, तो मात्र सत्रह परसेंट। भारत में जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से बिहार का क्रम कौन सा है? तो केवल राज्यों में जो है पहला है। नेक्स्ट है, भारत की कुल जनसंख्या में बिहार की जनसंख्या का क्या प्रतिशत है? तो आठ दशमलव जीरो चार परसेंट। देखिए, अभी तक जब जनगणना का रिपोर्ट नहीं आया है तो हम 2011 की जनगणना के अनुसार ही सब कुछ पढ़ रहे हैं और अभी तक डेटा उसी को पढ़ते हैं। कोविड की वजह से अब दस, हर दस साल के बाद आ जाता है जनसंख्या रिपोर्ट, लेकिन अभी इस बार नहीं आया है। अभी जो भी आंकड़े चल रहे हैं 2011 के ही चल रहे हैं। आगे देखेंगे, भारत की तीसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तीसरी पूछा गया है तो वह है तेलुगु। भारत के राज्यों में से किसका जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो वो है अरुणाचल प्रदेश की सबसे कम है। कितनी है? तो सत्रह है। नेक्स्ट देखेंगे। अगला है कि भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? तो भारत में पहली बार जनगणना 1872 में हुई थी। और ये जो जनगणना हुई थी उस समय किसका कार्यकाल था? तो लॉर्ड मेयो का कार्यकाल चल रहा था। नेक्स्ट है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो वह है दिल्ली। और जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो वो है लक्षद्वीप। देखिए, जब अभी आंकड़े नए जारी किए जाएंगे तो ये सब डेटा बदल जाएंगे। अभी हमने बताया कि 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग ही सारी चीज़ें हम पढ़ रहे हैं। आगे देखेंगे, भारत के किस राज्य में महिलाओं की संख्या जो है पुरुषों से अधिक है? तो वो है केरल। साक्षरता दर भी यहीं पे ज़्यादा है, केरल में ही। देखेंगे, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है। विश्व का सबसे छोटा महासागर आर्कटिक महासागर है। किस महासागर को जो है छिपता हुआ महासागर की संज्ञा दी जाती है? तो छिपता हुआ महासागर की संज्ञा आर्कटिक महासागर को दी जाती है। किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो वह है प्रशांत महासागर की। नेक्स्ट है, विश्व का चार सबसे बड़ी महासागरों में कौन शामिल नहीं है? तो वो है अटलांटिक महासागर। अगला देखेंगे, विश्व की सबसे गहरी खाई जो है मरियाना ट्रेंच किस महासागर में स्थित है? तो जो मरियाना ट्रेंच है वो प्रशांत महासागर में स्थित है। नेक्स्ट है, अग्निवलय जिसको हम रिंग ऑफ फायर की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? तो वो पाई जाती है प्रशांत महासागर में। नेक्स्ट देखिएगा, दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं हैं। कई बार ये प्रश्न बना है कि ऐसा कौन सा ग्रह है, ऐसे दो ग्रह जिनका कोई उपग्रह नहीं है, तो बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है। नेक्स्ट है, कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? तो वो है बुध। सबसे तीव्र गति से सूर्य का चक्कर कौन लगाता है? तो वो है बुध। सौरमंडल का कौन सा ग्रह लगभग पृथ्वी जितना बड़ा है? तो वो है वीनस, जिसे हम शुक्र कहते हैं। किस ग्रह को पृथ्वी की बहन की संज्ञा दी जाती है या पृथ्वी की बहन कहते हैं? तो शुक्र को। किस ग्रह को शाम का तारा इवनिंग स्टार किसे कहेंगे? तो शुक्र को कहते हैं। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो वो भी शुक्र है। सूर्य तथा पृथ्वी के निकट ग्रह कौन है क्रमशः बताना है, तो शुक्र और बुध है। सूर्य के सबसे निकट है शुक्र और पृथ्वी के निकट सबसे पास में क्या है? बुध। मतलब सूर्य तथा पृथ्वी के निकटतम क्रमशः पूछा गया है, तो सूर्य से पूछा जाए कौन सा नज़दीक है तो शुक्र बताएंगे, पृथ्वी से पूछा जाए तो वो है बुध। नेक्स्ट दिया हुआ है, इसको देखेंगे अगला।
अगला दिया हुआ है, यूरोपवासी किस ग्रह की पूजा जो है देवी के रूप में करते थे? तो शुक्र की करते थे। सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? वो है शुक्र। पृथ्वी के निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह कौन सा है? वो है शुक्र। अगला है आ, किस ग्रह को सुबह का तारा कहते हैं? तो शुक्र को कहते हैं। ग्रहों में आ, किसे सौंदर्य का देवता मानते हैं? तो वो शुक्र है। आप देख रहे हैं शुक्र के बारे में काफ़ी क्वालिटी बताई गई है और ये क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं। अगला देखेंगे सुपरनोवा क्या है? तो सुपरनोवा जो है विस्फोटी तारा है। और उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पियरी ने की थी। दक्षिणी ध्रुव की खोज किसने की थी? तो जो है एम्बंडर जो है एमंडरसन ने की थी। नेक्स्ट है, पृथ्वी के सबसे निकटतम खगोलीय पिंड कौन सा है? तो वो है हमारा चंद्रमा। तो मैंने अभी जितने भी आपको क्वेश्चन बताए मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन ही थे अभी ज्योग्राफी के। ऐसा नहीं केवल इतने ही क्वेश्चन रिपीट होते हैं, आपके पास टाइम कम है तो ऐसी चीज़ें रिवाइज़ कर लीजिए जो क्वेश्चन बने आपके एग्ज़ाम में MTS को देखते हुए। तो ये तो फर्स्ट था अभी आपका ज्योग्राफी का। अब सब्जेक्ट वाइज एक दो मैं और दूंगी, समय रहा तो ज्योग्राफी के और भी क्वेश्चन आपको करा दिए जाएंगे। बाकी प्रीवियस जो कि अभी एग्ज़ाम आपके कंडक्ट हुए थे उस टाइम में सब कुछ कराया गया था, वीडियो अवेलेबल हो, ज़रूरत है तो वहाँ से आप सारी चीज़ों को पढ़ सकते हैं। और सभी की पीडीएफ टेलीग्राम पर ही है, आप जैसे जब दिया गया होगा वो वीडियो के आसपास ही टेलीग्राम पर उसको जो है दिया गया होगा। आप लोग पीडीएफ लगातार पूछ रहे हैं कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम पर ही सर्च कर लीजिए, वहाँ मिल जाएगा आपको सारी पीडीएफ। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में हम जल्द फिर मिलेंगे। रिवीजन करते रहिए। जय हिंद।